दोस्तों, मैं अमित शास्त्री आज फिर से आगे चर्चा करता हूँ। पिछले वीडियो में हमने जहाँ तक प्रश्नों पर चर्चा की थी, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसलिए आप पूरे प्रश्नों को जरूर देखना, वीडियो को एक बार लाइक जरूर कर दीजिएगा। चलिए शुरुआत कहते करते हैं। अपराध बोध से होने वाली गिलानी वाक्यांश के लिए एक शब्द है। जो स्वयं के अपराध बोध से जो गिलानी होती है उसको क्या कहते हैं? उसको बोलते हैं आत्मगिलानी। क्या बोलते हैं? आत्मगिलानी। हमारे बताने से पहले कमेंट में आप भी जरूर से उत्तर दें, इससे आपका भी अभ्यास हो सके। चलिए आगे बढ़ते हैं। उत्तर हम नहीं बताते हैं, दिखा रहे हैं, इसलिए आप जल्दी से कमेंट में बताते जाएं। तो अगला जो प्रश्न है वह है, केशव कही ना जाई का कहिए। कई बार पूछा गया, देखत तव रचना विचित्र अति समुझी मन ही मन रहिए। अब देखें, केशव कही ना जाए कही, केशव की कुछ कह नहीं सकते। देखत तो रचना विचित्र अति समुझी मन ही मन रहिए, मतलब अति विचित्र रचना। तो अति विचित्र जब कोई चीज देख लें तो क्या होता है, एक अद्भुत चीज हो गई। तो कौन सा रस हो जाएगा? अद्भुत रस यहाँ पर हो गया। कौन सा हो गया? अद्भुत रस। अर्थ से आप लगा सकते हैं और निरंतर अभ्यास करते रहें तो आपको रस पहचानना, अलंकार पहचानना आसानी से आ जाएगा। आगे देखें, अब अगला क्वेश्चन अलंकार का ही है। एक और बात बता दें, अभी पूरे वीडियो यदि आपको क्रम से देखना हो तो यूट्यूब पर अभी सर्च करें टॉप फिफ्टी स्टडी, ये हमारे यूट्यूब चैनल है। आप जाकर के यूट्यूब पर सर्च करेंगे, सब्सक्राइब कर लेंगे चैनल को, प्ले लिस्ट में जाकर के या वीडियो पर जाकर के क्रम से पूरे हिंदी व्याकरण के, हिंदी भाषा काव्य शास्त्र के या संस्कृत आदि के वीडियो आपको वहाँ पर मिल जाएंगे। तो आगे देखते हैं, सारंग ले सारंग चल, कई सारंग की ओट, सारंग झीनो पाई के सारंग कई गई चोट। अब देखो, सबसे पहले इसमें हमें क्या चीज़ दिख रही है कि भैया एक शब्द बार बार आ रहा है, वह कौन सा है? सारंग। जहाँ पर एक शब्द हो लेकिन अलग उसके हर बार अर्थ क्या है, अलग अलग हैं, तो वहाँ पर कौन सा अलंकार हो जाएगा? यमक अलंकार हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? यमक। ठीक है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, समान अर्थ बताने वाले शब्द क्या कहलाते हैं? ये तो हर उसके सिलेबस में होता है भैया, समान अर्थ ही अर्थ होते हैं ना, तो समान अर्थ बताने वाले शब्दों को क्या कहते हैं? ठीक है, तो आप लोग आसानी से पहचान जाएंगे कि पर्यायवाची शब्द कहते हैं, समान अर्थ बताते हैं। जैसे पानी का हो गया नीर, समान ही अर्थ है, जल, ये सब कुछ ऐसे। विलोम शब्द होते हैं विपरीतार्थक, अनेकार्थी कहलाते हैं, एक शब्द के अनेक अर्थ होते, जैसे हाथ का होता है कर, एक होता है, है ठीक है, अभी अपन ने पढ़ा था ना, कर, एक होता है कर का हाथ, एक होता है ऐसे टैक्स इत्यादि। सामान्य शब्द सामान्य हिंदी के शब्द होते हैं। आगे देखें, भारतवर्ष में हिंदी को आप किस वर्ग में रखेंगे? आप भारत के नागरिक हैं, आप हिंदी को किस वर्ग में रखते हैं? तो आपको बता दें कि हिंदी क्या है, राजभाषा के रूप में रख, राजभाषा नहीं होना चाहिए, अपन तो राष्ट्रभाषा के रूप में रखें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। किसके रूप में रखना है? राष्ट्रभाषा के रूप में रखना है, ठीक है। राजभाषा तो राजकीय कामकाज की भाषा हो जाएगी, लेकिन अपन को क्या हिंदी को राष्ट्रभाषा के रूप में रखना है। आगे देखते हैं, नीचे दिए गए शब्दों के पर्याय समानार्थक शब्द के लिए चार चार विकल्प दिए हैं, उचित विकल्प चुनिए और उत्तर पुस्तिका में तदनुसार लिखिए। देखें क्या दिया है, पर्यायवाची हैं। अब पर्यायवाची अपन को देखना है कि उचित विकल्प कौन सा। घर का, अब घर का पर्यायवाची बताइए जल्दी से, आपने पढ़े होंगे तो आपको बता दें कि घर का जो पर्यायवाची है वह प्रवास तो होता नहीं, प्रवास मतलब कहीं पर वो करना, मतलब जब पैदल चलते हैं ना बीच में प्रवास करते, सुवास भी नहीं होता, सहवास मतलब साथ रहना, तो आवास हो जाएगा। घर का क्या हो जाएगा? आवास। आग, अब आग में जो ए और बी दिए हैं ना, इनकी हमने बहुत अच्छी ट्रिक आपको बतलाई थी, आपने यदि हमारे पिछले वीडियो देखे हों तो मैंने बताया था कि आग का, देखो आग का पर्यायवाची होता है अनल। अब ट्रिक देखें आप, अनल मतलब होता है आग, आग से सब दूर भागते हैं। आपने कभी देखा किसी का नाम अनल हो? नहीं होता। हाँ, अनिल होता है किसी का नाम, तो अनिल का अर्थ है वायु, याद रखिएगा। अनिल का क्या अर्थ है? वायु। शब्द में भी आ जाता पर्यायवाची, और अनल मतलब होता है आग, याद रखिएगा, ठीक है। आगे देखें, स्वाधीनता का पर्यायवाची देखें। अच्छी ट्रिक के साथ हमने आपको पर्यायवाची पढ़ाए हैं, आप हमारे चैनल पर जाएं और ज़रूर जा कर के उनको एक बार देख लें, ठीक है। तो स्वाधीनता का पर्यायवाची शब्द आपको बतलाना है, जल्दी से आप कमेंट में उत्तर देते जाएं। तो स्वाधीनता मतलब होता है स्वतंत्रता, एक प्रकार की, स्वाधीन होगा, स्वतंत्र होगा, ठीक है। पिता का बताइए, पिता का पर्यायवाची जल्दी जल्दी। पर्यायवाची बनते हैं मतलब आपके दो नंबर पक्के हैं, जहां पर भी हिंदी पूछी जा रही है। पिता मतलब किसको कहते हैं? जनक, जन्म देने वाला जनक, ठीक है। बणिक कहते हैं ब्राह्मण को, अग्रज बड़े भाई के लिए, पितर आप जानते हैं मेरे पितर होते। नेत्र का और बता दीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। नेत्र का जल्दी से बता दीजिए, नेत्र का पर्यायवाची ए बी सी या डी। तो नेत्र अक्षी, आंख, नेत्र, सुरती मतलब सुनना होता, ठीक है, तो वो होगा ही नहीं, तो नेत्र का क्या हो जाएगा? अक्षी। चलो अब आगे बढ़ते हैं। नीचे दिए गए शब्दों के विलोम शब्द के चार चार रूप दिए, अब सही विलोम चुनना है, विलोम मतलब उल्टा, ठीक है, जल्दी जल्दी, क्योंकि पर्यायवाची विलोम ये तो पूछे ही जाते हैं। ये हमने ट्रिक से अपने चैनल पर पढ़ाए हैं, तो आप ट्रिक जा करके जरूर देख लें, बाकी याद अभी कर लीजिए। संधि, संधि का अपन क्या करते हैं? विच्छेद करते हैं, तो संधि का क्या हो जाएगा? विच्छेद, ठीक है। ऐसे संधि मतलब होता है जोड़ना और विच्छेद मतलब अलग अलग करना। जैसे हिमालय शब्द लिखा, और इसको अपन विच्छेद करेंगे तो हिम प्लस आलय हो जाएगा, तो ये हो गया। आगे देखें संयोग। अब संयोग मतलब होता है मिलना, तो पर्याय इसका विलोम क्या हो जाएगा? तो इसका हो जाएगा वियोग। ठीक है, अब विकास का विपरीत क्या हो जाएगा? जल्दी से बता दीजिए आप कमेंट में। तो विकास एक तरफ हो, विकास हो रहा तो उसका हो जाएगा ह्रास। विकास मतलब बढ़ना, ह्रास मतलब कम होना, तो ह्रास हो जाएगा। उत्थान, किसी जीव का उत्थान होता है, उत्थान नहीं होता तो क्या होता है इसका उल्टा पतन। उत्थान पतन लगे रहते हैं तो पतन हो जाएगा। क्षुद्र, क्षुद्र मतलब छोटा, तुच्छ, तो अब इसका विलोम क्या हो जाएगा? जो क्षुद्र व्यक्ति होगा कोई छोटी सोच वाला छोटा, तो उसका हो जाएगा महान, तो महात्मा होगा तो महान हो जाएगा। ऐसे आप अर्थ लगा लिया करें। अब फिर देखें आगे, ऐसे बहुत सारे महत्वपूर्ण वीडियो हमारे चैनल पर अपलोड हो चुके हैं, प्लेलिस्ट में जाकर जरूर देख लीजिएगा। वो आगे निरंतर ला रहे हैं, इसलिए कह रहे हैं कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना किया हो तो, वीडियो को लाइक जरूर कर देना दोस्तों यदि प्रश्न पसंद आ रहे हों। चलें तो अब आगे बढ़ते हैं। क्या पूछ रहे हैं, नीचे चार शब्द दिए गए हैं जिनमें से तीन की वर्तनी गलत है। वर्तनी वाले भी एक दो क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं और एक ही सही है। दिए गए चार विकल्पों में शुद्ध वर्तनी वाला शब्द अपन को चयन करना है। बिल्कुल ध्यान से आप इसको पढ़िए और एक प्रश्न में हम आपके कई प्रश्नों की तैयारी करा ही रहे हैं। अब देखें, सबसे पहले यहाँ पर इकतालीसवें में दृश्य लिखा है, तो सही लग रहा है, बिल्कुल सही है। दृश्य ऐसा नहीं लिखा जाता, ये सब तीनों गलत हैं, पहला ही इसका सही है। अगला बयालीसवें का, जल्दी ए बी सी डी आप भी बताते जाएं। अब सबसे पहले तो आपको यदि शुद्ध शब्द लिखना है तो शुद्ध बोलना आना चाहिए, तब आप पहचान सकते हैं। तो अपन जब भी क्या बोलते हैं, ऐतिहासिक बोलते हैं, यहाँ ऐतिहासिक है, यहाँ ऐतिहासिक है, ठीक है, यहाँ ऐति हो गया, बड़ा ता हो गया, तो ये बी सही हो जाएगा, ऐतिहासिक। अपन नहीं बोलते भाई ऐतिहासिक चीज है, ऐतिहासिक इमारत है, ऐसे। आगे इसमें बोलते हैं वांगमय लिखना चाह रहे हैं। अब वांगमय आपने कई बार देखा होगा जब पढ़ते हैं तो इसमें इस प्रकार का भी नहीं, इस प्रकार का भी नहीं, ये भी नहीं, ये है सही वांग। इंगा आता है, क्या आता है, इंगा। <clears throat> आगे देखें, सौहार्द, जल्दी से बता दीजिए, सौहार्द शुद्ध उच्चारण। सौहार्द को ऐसा लिखा जाता है, सौ भी नहीं सौहार्द बोलना चाहिए इसको, औ की मात्रा है। सबसे ज्यादा पूछा जाने वाला वेरी वेरी आईएमपी, ज्योत्सना उज्ज्वल, दो शब्द ऐसे ही मैंने देखा कहीं ना कहीं पेपर में आ ही जाते हैं। तो ज्योत्सना, जल्दी, जैसे हमने उज्ज्वल की ट्रिक बताई थी कि जहां पर आधे दो जा हों वहां पर उज्ज्वल है, ऐसे ही आज ज्योत्सना का भी आप देख लीजिए कि ज्योत्सना, तो ज्योत्सना का इस सी सही हो जाएगा, जहां पर आधा सा और आधा ता हो, ये ऐसे पहचानने का है, ठीक है, तो वो ज्योत्सना ठीक हो जाएगा, सी नंबर।
ठीक है, तो इस प्रकार से ये हमारे आज के प्रश्न पूरे हो गए हैं। कल पुनः 25 प्रश्न लेकर के आएंगे। आज इस वीडियो में 20 ही प्रश्न लिए हैं, वीडियो हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो अगले वीडियो के लिए आप तैयार रहें। ऐसे बहुत सारे महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर के आए हैं और आगे भी लेकर के आते रहेंगे। ठीक है, आप अच्छे से तैयारी करें। सभी के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। जय हिंद।